तो आज मैंने देखी salaar थिएटर्स में, और क्या आपको अपने पैसे लगाकर इस मूवी को थिएटर में देखने जाना चाहिए या नहीं, और क्या प्रभास का कमबैक हुआ इस मूवी के साथ, और उसके बाद सबसे बड़ा सवाल, क्या केजीएफ का कोई कनेक्शन था salaar के साथ, जानेंगे इस वीडियो के अंदर। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है Avi and you are watching cinema with Avi. तो सबसे पहले प्रभास के करियर का जो बैड फेज था उसको अब एक फुल स्टॉप लग चुका है, क्योंकि बैक टू बैक 3 एवरेज मूवी देने के बाद प्रभास की एक अच्छी मूवी या फिर कह सकते हैं बेटर देन एवरेज मूवी आ चुकी है Salaar the ceasefire. Prashant Neel द्वारा डायरेक्टेड ये मूवी सिमिलरली केजीएफ मूवी के टेम्पलेट पर बेस्ड है, जहां फर्स्ट हाफ काफी स्लो रहता है और स्टोरी को बिल्ड करने में लगा जाता है। वही मूवी का सेकंड हाफ तुम्हें दूसरे किसी वर्ल्ड में ले जाता है और अपनी वर्ल्ड बिल्डिंग के बारे में बताता है। और अगर मुझे मेंशन करने की जरूरत है तो इस मूवी का बेसिक प्लॉट हेवीली इंस्पायर्ड है उग्रम मूवी से। अब अगर तुम्हें केजीएफ चैप्टर 1 और चैप्टर 2 दोनों पसंद आई थी तो ये मूवी फॉर श्योर तुम्हें पसंद आएगी, क्योंकि वैसे ही कुछ टेम्पलेट में इस मूवी को भी बनाया गया है। मूवी की बात करें तो मूवी की world building I think movie के वन ऑफ the best चीजों में से एक थी, जहां मूवी अपने कैरेक्टर्स को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करती है। वहीं सेकंड हाफ में जब स्टोरी खानसार के अंदर जाती है तो उसके पॉलिटिक्स को भी काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता है। अब मूवी का फर्स्ट हाफ थोड़ा स्लो जरूर फील हो सकता है, क्योंकि मूवी के स्टार्टिंग से ही स्टोरी को बिल्ड किया जाता है एंड उसी के साथ कई सारे एलिवेशन सीन्स भी अपने को देखने को मिलते हैं, लेकिन उन एलिवेशंस का पे ऑफ देखने के लिए बहुत ज्यादा वेट करना पड़ता है। जहां अपने मेन कैरेक्टर के अराउंड मूवी के फर्स्ट हाफ में 5 एलिवेशंस हैं, लेकिन उनमें से 2 को ही पे ऑफ मिलता है और खाली 2 एक्शन सीक्वेंसेस अपने को देखने को मिले फर्स्ट हाफ में, जो कि कम बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन फिर उन बाकी के 3 एलिवेशन सीन्स में गर्म करके ठंडा छोड़ देने वाली बात हो जाती है, जो कि थोड़ा अनोइंग जरूर लगता है। अब हालांकि स्टोरी के पर्सपेक्टिव से इन एलिवेशंस को एकदम क्रिएट करना और फिर उनको आउट ऑफ नोवेयर वहीं खत्म कर देना, ये थोड़ा स्लो जरूर फील हो सकता है, अनोइंग जरूर फील हो सकता है, बट वहीं कैरेक्टर के पर्सपेक्टिव से ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि प्रभास यानी कि देवा का कैरेक्टर कुछ ऐसा ही है कि भाई वो एक अनस्टॉपेबल फोर्स है, बट उसको खुद को रोकना है, पुल बैक करना है, क्योंकि उसकी माँ नहीं चाहती कि वो किसी फाइट में एंगेज हो। अब देवा की माँ की इनसिक्योरिटी उसके बेटे को लेके पूरी मूवी में देखी जा सकती है, जहां कई कई सीन्स में तो ये दिखा गया है कि वो एक्चुअली में कितनी सस्पिशियस और एंग्शियस हो जाती है अपने बेटे को लेके, जहां सिर्फ एक प्लास्टिक नाइफ को अपने बेटे के हाथ में देख के वो इतना घबरा जाती है जैसे कोई पहाड़ टूट पड़ा हो, जो कि इनडायरेक्टली ये पॉइंट आउट करता है कि वो कितना बड़ा अनस्टॉपेबल फोर्स है जिसे उसकी मां रोकने की कोशिश कर रही है। मूवी में पहले तो उसकी मां उसे रोकने की कोशिश करती है और मूवी के सेकंड हाफ में वर्धा, और एक बार जब वर्धा का कंट्रोल देवा के ऊपर से हटता है ना तो मूवी नेशनल हाईवे पकड़ लेती है। अब जैसा कि मैंने कहा मूवी का फर्स्ट हाफ थोड़ा स्लो फील होता है, लेकिन वहीं आता है मूवी का सेकंड हाफ, जो कि अपने फर्स्ट हाफ में दिए हुए सारे एलिवेशंस का पे ऑफ तुम्हें भर भर के देगा, और उन सब चीजों को देखने के बाद you won't regret watching it. And इस मूवी का बेस्ट पार्ट तुम्हें पता है क्या है? प्रभास हिमसेल्फ। भाई बंदा फ्रेम में सिंपली खड़ा है, 6 फुट 2 इंच का बंदा मस्कुलर फिजिक के साथ एकदम गॉडली अपीयरेंस लगता है पूरी स्क्रीन के अंदर। एंड मानो ना मानो प्रभास की स्क्रीन प्रेजेंस इस मूवी के अंदर लाजवाब है। I mean he just stands there and his physique, his body language, his eyes gets the job done. इतने एफर्टलेस तरीके से प्रभास का स्वैग हमें स्क्रीन में झलकता है, जो कि मैं वर्ड से एक्सप्लेन नहीं कर सकता। मैं जितनी भी तारीफ करूं प्रभास की इस मूवी में उनकी अपीयरेंस और स्क्रीन प्रेजेंस को लेके वो कम ही होगी, क्योंकि किसी को मारने के बाद स्लो में वो जो पोज देखने को मिलता है वो तो और खतरनाक दिखता है। मतलब He is just looking effortlessly cool, मतलब कोई एफर्ट डालना नहीं पड़ रहा बंदे को। उन सबसे भी ऊपर है भाई मूवी के इंटरवल के ठीक पहले वाला सीन, खतरनाक तरीके से बना है। एंड साथ ही साथ ये मूवी एक क्लिफ हैंगर में एंड होती है जिसकी आगे की स्टोरी अपने को पार्ट 2 में देखने को मिलेगी। हालांकि प्रभास के कैरेक्टर को लेके एक प्रॉब्लम भी है जो कि है उनके डायलॉग्स को लेके। मूवी में उनके डायलॉग्स काफी कम है, लेकिन मुझे उतना कुछ खास प्रॉब्लम नहीं लगा उस चीज से, क्योंकि एक्चुअली में वो कैरेक्टर है समुद्र जैसा, जहां उसके अंदर तो है स्थिरता, लेकिन जब उसे कोई बाहर से भड़काएगा तो वो सुनामी भी ला सकता है। तो जब वो स्थिर हालत में है तो उससे हैवी डायलॉग्स और ज्यादा चैटरिंग कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो? वो शांत ही रहेगा ना, क्योंकि एक्चुअली में समुद्र का स्वभाव शांत रहना ही होता है जब तक उसे कोई भड़काए ना। मूवी में I think 2 या 3 सॉन्ग्स हैं, जिनमें से एक वो दोस्ती वाला सॉन्ग मुझे बहुत पसंद आया और एक बैकग्राउंड म्यूजिक भी काफी अच्छा लगा जो स्टैंड आउट करता है। उसके अलावा जितना भी म्यूजिक यूज हुआ है मुझे उतना कुछ खास अच्छा नहीं लगा, ठीक है, but it serves the purpose, but मुझे उतना कुछ खास पसंद नहीं आया। अब अगर तुम लोग क्यूरियस हो कि क्या ये केजीएफ से कनेक्टेड है या नहीं, तो इसका आंसर अभी के लिए नहीं होने वाला है, क्योंकि भाई मूवी के अंदर कुछ भी ऐसा सॉलिड प्रूफ या फिर कोई कैमियो नहीं दिया गया है केजीएफ फ्रेंचाइजी से जो कि ये क्लियर करे कि ये मूवी केजीएफ से कनेक्टेड है। बट मूवी के स्टार्टिंग में टाइटल कार्ड्स के टाइम पे thanks to rocking star Yash करके एक टाइटल आता है, जो कि देख के मैं काफी एक्साइटेड हो गया था कि भाई चलो अब कैमियो देखने को मिल जाएगा, बट ऐसा कुछ मूवी में हुआ नहीं। एंड बाकी मोस्ट ऑफ the लोग इसे केजीएफ से कंपेयर जरूर करेंगे, तो ये मूवी केजीएफ जैसी ही है, बट इसके इमोशंस केजीएफ वाले नहीं है। केजीएफ के अंदर उसका बेस्ट पार्ट था उसकी माँ और रॉकी भाई के बीच का इमोशन बॉन्डिंग, वो यहाँ उतना वर्क नहीं करता। लेकिन यहाँ पे एक चीज जो वर्क करती है वो वर्धा और देवा के बीच की फ्रेंडशिप है, जो कि एट टाइम्स वर्क करती है, बट उस लेवल की भी नहीं है कि तुम इसे केजीएफ लेवल की मूवी रख सको। ओवरऑल अच्छी मूवी है, मुझे काफी पसंद आई, मैंने एंजॉय किए, मेरे पैसे वसूल हो गए। और अगर तुम भी देखना जाना चाहते हो तो मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, मूवी देख लो, you won't regret it, क्योंकि प्रभास का स्क्रीन प्रेजेंस ही अकेले तुम्हारा टिकट का पैसा वसूल करा देगा। सो बाकी यही था एक छोटा सा review salaar movie को लेके। आपने मूवी देखी क्या, आपको मूवी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, और अगर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हो। बाकी मेरा नाम है Avi and you are watching cinema with Avi.